Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको दिखाऊंगी कि धागा बार बार क्यों टूटता है और सिलाई क्यों ख़राब आती है। इसके बहुत से कारण हैं जिनको आप ठीक कर सकते हैं। पहला कारण है आपका धागा कच्चा तो नहीं है, जैसे कि ये ये देखिए इस तरह से इसको एक ही बार में इस खींचने से टूट जाता है। तो ये धागा इस तरह का आप धागा यूज़ नहीं करना चाहिए। ये इस तरह का धागा ले सकते हैं जो खींचने पे भी ना टूटे, जिससे कि हमारे हाथों को भी लग सकता है ऐसा धागा है ये। तो ये इस तरह का धागा मैं यूज़ करती हूँ। तो जो ये धागा है पॉलिस्टर मिक्स है थोड़ा, तो ये जो ऐसा धागा है आप अपनी सिलाई सिलाई मशीन के लिए यूज़ कर सकते हैं। ये हमारा धागा अच्छे क्वालिटी का होना चाहिए, जिससे आपकी सिलाई ख़राब नहीं होगी, बार बार धागा टूटेगा नहीं। सेकेंडली, आपकी जो सुई है, जो इसका जो ये जो पॉइंट है यहाँ का, जो इसका नोक है, ये जो इस तरह से अपने हाथों को लगा के देखना चाहिए कि ये अपने हाथों को अगर खरबड़ा सा लगना लगा है या इसका जो जो पॉइंट है अपने हाथों को ऐसे चुभने लगी है, तो इससे भी ये जो ये सुई ख़राब हो सकती है, जिससे कि ये आपका कपड़ा इस तरह से यहाँ पे अटकता है। इस तरह से देखिए यहाँ पे अटक रहा है, ये सुई है ये थोड़ी खरबड़ी है, तो यहाँ पे अपना ये इस तरह से कपड़ा अटकता है और जिससे ये अपना जो कपड़ा ये खींचता है। सुई इस तरह की सुई यूज़ करने से कपड़ा अपना ये जो यहाँ पे यहाँ पे खींच सकता है। तो ये हमारी सुई अच्छी होनी चाहिए, जिसका जो पॉइंट है अच्छा सा स्मूथली होने चाहिए। तो ये इस तरह से हम सुई यहाँ पे यूज़ नहीं करेंगे, जो हमारी सुई अच्छी स्मूथली होनी चाहिए, जिससे हमारी धागा टूटेगा नहीं और हमारा कपड़ा अच्छे से रहेगा। जो कि ना। थर्ड टेंशन है कि जो हमारा बॉबिन केस है, ये जो बॉबिन केस का यहाँ पे जो नट है, ये देखिए यहाँ पे जो नट है, ये हमारा जो यहाँ का जो नट है यहाँ पे जो ढीला तो नहीं है या फिर ज़्यादा टाइट तो नहीं है। ज़्यादा ढीला होने पे इस तरह की यहाँ पे सिलाई ख़राब आएगी, अगर ज़्यादा टाइट हो तो धागा बार बार टूटेगा। तो हमें यहाँ पे जो नट है, ये जो नट है इसे हम स्क्रू ड्राइवर से हल्के हाथों से टाइट करेंगे इस तरह से, ज़्यादा ज़ोर से टाइट नहीं करना चाहिए, ताकि ये ज़्यादा अगर स्क्रू ज़्यादा टाइट हो गया तो हमारा धागा यहाँ पे टूटेगा। तो इसे हमें हल्के हाथों से ये नट को टाइट करेंगे, जिससे कि हमारी सिलाई अच्छे से हो सके। ये देखिए इस तरह से हमने हल्के हाथों से इसे टाइट किया है।
और इसके बाद जो हमारी इसके अंदर जो हम बॉबिन भरते हैं, भरते वक्त हमें बॉबिन इस तरह से भरनी चाहिए। ये देखिए इस तरह से प्लेन आनी चाहिए यहाँ पे, ना कि इस तरह से। अगर हमारी बॉबिन अगर ढीली भरी गई हो, देखो इस तरह से, इस तरह से हम ये जो हम आपको बताने के लिए मैंने इस तरह से इसे यहाँ पे भरा है, तो इस तरह से हमारी बॉबिन नहीं रहनी चाहिए। तो इस तरह से हमारे यहाँ पे ये धागा इस तरह से भरना चाहिए बॉबिन में, जिससे कि हमारी सिलाई अच्छे से आएगी। अगर इस तरह की हमने लूज बॉबिन भरी हो तो हमारा धागा बार बार टूटेगा, सिलाई खराब आएगी। अब हम बात करते हैं यहाँ पे सुई को कैसे लगाएं। तो सुई को जब हम लगाते हैं तो देखिए इस तरह का जो जो सुई का जो गोल वाला भाग है, ये जो गोल वाला भाग है ये अपनी तरफ होना चाहिए, और ये जो चपटा वाला भाग है ये सुई की तरफ हम इस तरह से इसे लगाएंगे। और जो जहाँ पे ये सुई का जो यहाँ पे पॉइंट दिया है, जो यहाँ पे एरो बताया, निशान बताया, वहाँ तक हमें इस सुई को लगानी है। ज़्यादा लूज़ नहीं रखनी है, ज़्यादा नीचे भी नहीं, ज़्यादा ऊपर भी नहीं, हमें बराबर निशान तक हमें इसे लगाना है, जिससे कि हमारी सिलाई अच्छी से हो। तो हमें इस तरह से यहाँ पे इसे ये जो इसका पॉइंट थोड़ा ढीला करके इसे हम जहाँ तक निशान लगाए वहाँ तक इसे लगाएंगे। ये सुई का जो होल है अपनी तरफ आना चाहिए। ये अच्छे से लगी हो तो हमारी सिलाई भी अच्छे से आएगी और धागा भी नहीं टूटेगा। इस तरह से अगर हम सुई का सुई का सुई जो है अच्छी नोक वाली हो, जो हमारी बॉबिन केस बॉबिन केस का जो नट है ये अच्छे से टाइट हो, और ये जो बॉबिन जो हमारी अच्छे से भरी हुई हो, और यहाँ पे जो हम जो धागा लेते वो भी अच्छे क्वालिटी का हो, और ये जो यहाँ पे हम सुई लगाते अच्छे से लगानी चाहिए। इस तरह के ये पांच अगर रीज़न अपने अच्छे हो तो हम इस तरह के मैंने ये पांच कारण बताए जो सुई बार बार धागा छोड़ती है या फिर धागा बार बार टूटता है। तो इस तरह से मैंने ये पांच कारण बताए। अगर आप इसे इसे अच्छे से कर लो तो आपका बार बार धागा टूटेगा नहीं और सिलाई अच्छे से आएगी। तो इसका ये जो मैंने जो अपने आपको जो रीज़न बताई इसका अगर आप फॉलो करेंगे तो आपकी सिलाई अच्छे से आएगी। अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Please subscribe my channel. Thank you for watching my video.